Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC के 3rd round का शेड्यूल एक्सटेंड हो चुका है और चॉइस फिलिंग की डेट है वो 11 अक्टूबर 24 को सुबह 9 बजे तक है। इस डेट को आप दोबारा से सुन लीजिए, ये 11 अक्टूबर 2024 को सुबह 9 बजे तक है। इसके बाद चॉइस फिलिंग बंद हो जाएगी और रिजल्ट ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर 24 को आ जाएगा। तो ये शेड्यूल चेंज हुआ है। अब हम आगे देखते हैं इसमें कब तक रिपोर्टिंग रहेगा और इसमें जो बिहार के कैंडिडेट हैं उनके लिए रेजिग्नेशन की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, तो इसके बारे में हम बातचीत करें। सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका शेड्यूल, जो 3rd round का शेड्यूल है। अभी registration कंप्लीट हो चुका है। जो registration की डेट थी वो एट्थ ऑफ अक्टूबर 24 थी, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है किसी भी प्रकार का। अभी चॉइस फिलिंग की जो डेट है वो एटीन्थ अक्टूबर 24 से लेकर इलेवेंथ अक्टूबर 24 तक सुबह 9 बजे तक है। ये टाइम मॉर्निंग का सुबह 9 बजे तक है 11 अक्टूबर को। जो इसमें चॉइस लॉकिंग का टाइम है वो 10 तारीख को अक्टूबर 10 को रात 9 बजे से लेकर के सुबह 11 तारीख को 9 बजे तक है, यानी कि इस टाइम में आप चॉइस लॉक कर सकते हैं। लॉकिंग का मैं आपको फिर से टाइम बता दूँ, 10 अक्टूबर रात 9 बजे से लेकर के 11 अक्टूबर सुबह 9 बजे तक आप चॉइस लॉक कर सकते हैं। अगर इस टाइम में चॉइस लॉक नहीं करते हैं तो वो ऑटो लॉक हो जाएगी, इसलिए टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। रिजल्ट प्रोसेसिंग के लिए जो टाइम रहेगा वो 11 अक्टूबर 24 रहेगा और रिजल्ट इसका 12 अक्टूबर 24 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग इसकी 14 से 19 अक्टूबर 24 रहेगी, यानी कि सिर्फ एक ही दिन एक्सटेंड हुआ है इसमें। स्ट्रे का जो टाइमिंग है वो स्ट्रे का टाइम एज इट इज पहले जैसा ही है। इसमें जो स्ट्रे के लिए registration 22 से 25 तक रहेंगे और चॉइस फिलिंग स्ट्रे के लिए 23 से लेकर 26 अक्टूबर तक रहेगी। रिजल्ट 29 अक्टूबर को आ जाएगा और रिपोर्टिंग डेट 30 से लेकर 5 नवंबर 24 तक रहेगी, यानी कि 5 नवंबर को mbbs के कंप्लीट admission हो जाएँगे। इसमें 5 नवंबर के बाद में mbbs के admission नहीं होंगे। ये लास्ट डेट रहेगी स्टेट की और ऑल इंडिया की। अब हम इसमें बात कर लेते हैं जो नोटिस दिया गया है रेजिग्नेशन के बारे में। तो इसमें ये साफ लिखा गया है कि बिहार स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो seat को रिजाइन कर सकते हैं। जिन्होंने MCC की seat ले रखी है वो 10 तारीख को 1 बजे तक इस seat को रिजाइन कर सकते हैं, यानी टेंथ ऑफ अक्टूबर 24 दोपहर 1 बजे तक वो अगर MCC की seat छोड़ना चाहें first round या second राउंड की, तो वो बिहार के कैंडिडेट इस seat को छोड़ सकते हैं। आ, ये टेंथ अक्टूबर 24 दोपहर 1 बजे तक seat छोड़ सकते हैं। और इसमें जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, विकलांग कैंडिडेट हैं, उनके लिए, आ, जो पोर्टल ओपन है वो टेंथ ऑफ अक्टूबर 24 दोपहर 12 बजे तक है, तो वो अपना सर्टिफिकेट यहाँ, आ, करवा करके counseling करवा सकते हैं। तो ये जानकारी थी MCC के न्यू शेड्यूल के बारे में, जो अभी शेड्यूल आया है। इसमें एक ही दिन एक्सटेंड हुआ है रिजल्ट का और रिपोर्टिंग का, बाकी शेड्यूल सेम ही है। चॉइस फिलिंग की डेट एक्सटेंड हुई है वो 11 अक्टूबर 24 दो सुबह नौ बजे तक है। तो ये जानकारी थी इसके बारे में। ये फिर से ध्यान रखना आपको चॉइस फिलिंग की डेट, ये चॉइस फिलिंग की जो डेट है वो 11 अक्टूबर 24 सुबह 9 बजे तक है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।